श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। आप सभी को कैसे हैं आप सभी? राधे राधे। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप बताइएगा कैसे हो? तो जी सुबह का टाइम है, सुबह के बज रहे हैं सात। आज मैं थोड़ी सी लेट उठी हूँ, साढ़े छः बज गए थे मुझे उठते उठते, बिकॉज़ ऑफ श्रेय को स्कूल नहीं जाना ना, तो बस घर के ही काम थे। तो मैंने कहा चलो आराम से उठती हूँ। श्रेय का हो गया है वैकेशन, उसका थर्ड कंप्लीट हो गया है, तो वही अभी वैकेशन चल रहा है। कल उसका लास्ट एग्ज़ाम था तो वो हो गया है। एंड uh, आज के दिन होली का दहन है, तो सबसे पहले आप सभी को होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। जय श्री कृष्णा, राधे राधे। मैं अभी ऊपर चढ़ के आई हूँ एंड वॉकिंग कर रही थी, और वहाँ पे देखो बंदर दिखाऊँ मैं, बंदर आ गए बस सुबह से। तो जी यहाँ पे मैं वॉकिंग करने के लिए आई थी, पाँच दस मिनट वॉकिंग कर लेती हूँ, थोड़ा सा अच्छा लगता है सुबह सुबह। मेरे को स्कूल भी नहीं जाना है तो आराम से मैं उठी हूँ। आज थोड़ी सी लेट ही हो गई, साढ़े छः बजे मैं उठी हूँ और ऊपर आके देखा तो इतना सारा उजाला हो गया था। तो जी आज तैयारी करनी है जाने की, तो जाना है आज मुझे ससुराल। बहुत दिन हो गए मैं ससुराल नहीं गई थी और होली भी आ रही है, तो हम लोग ना होली आ, कोई भी फेस्टिवल हो ससुराल में ही सेलिब्रेट करती हूँ मैं। तो बस चलते हैं ससुराल की तरफ। उसके पहले घर के जो छोटे बड़े काम है वो निपटाती हूँ। बाल देखो कैसे हो गए, मैंने ऐसे ही रफली बन बना लिया सुबह उठ के, ऐसे ही हम लोग रफली बन बना लेते हैं। तो जी बस चलना है और देखती हूँ कब तक निकलेंगे क्या है। वैसे तो हम लोगों ने आइडिया लगाया कि नौ बजे तक हम लोग you know निकल जाएं। मैं ऊपर आई उसके पहले नीचे चाय रख करके आई थी, पाँच एक मिनट जैसे हो गया है, तो चाय मेरी पक गई थी। तो बस नीचे जाऊंगी तो हस्बैंड को चाय वाय दूंगी। और जूते मैंने कल धो करके डाले थे तो वो भी मुझे छत से उठाना था। बड़ा अच्छा लग रहा है ये वाली धूप ना, बहुत तेज़ धूप नहीं लग रही है बट अच्छी लग रही है, मन को भा रही है, वैसी वाली धूप है, मतलब एकदम धीमी धीमी नन्ही नन्ही सी धूप है, बहुत अच्छी लग रही है। तो नीचे चाय वाय रखी है, तो अब नीचे जाके हस्बैंड को चाय वाय दूंगी, उनको नाश्ता वाश्ता करवाऊंगी। उसके बाद जो है फिर मैं नहाऊंगी, पानी लगा दिया है मैंने अपना। तो नहाने के बाद फिर मुझे करनी है पूजा, थोड़ी जो घर के काम है वो कंप्लीट करके ही जाऊंगी। एंड श्रेय के जूते भी उठाने मुझे ऊपर छत से, कल मैंने धुले थे तो वही उठाने।
Good morning to all of you. नहा धो करके रेडी हो गई हूँ यहाँ मैं, और साड़ी पहनी है मैंने क्योंकि ससुराल जाना है, सरवर ढकना होता है हमारे वहाँ, घूंघट भी किया जाता है, तो sari is the most important for sasural, तो मैंने पहन लिया है। और यही साड़ी ऊपर रखी थी क्योंकि इसको मैंने पिछली बार भी यूज़ करा था जब मैं श्रेय के स्कूल गई थी तब। तो बस पहन करके जा रही हूँ मंदिर। और।
पूजा करने से पहले यहाँ पे मुझे पोछा भी लगाना था। पूरे घर में मैंने सफाई कर दी थी, झाड़ू लगा दी थी, क्योंकि पोछा वोछा लगाने का इतना समय था नहीं ना ना टाइम से निकलना भी था और वहाँ पर टाइम से पहुँचना भी था, इस वजह से। तो यहाँ पे पोछा लगा दिया है सिर्फ मंदिर में, पूरे घर में मैंने झाड़ू लगा दी थी और सुबह उठकर ही नहाने से पहले। तो बस पोछा लग कर के मंदिर की हो गई है सफाई। और अब मैं फूल तोड़ने के लिए गई थी तो आज मेरे गमले में इतने ही फूल थे, पांच फूल थे, दो फूल बाहर मैं स्वस्तिक बनाती हूँ तो वहाँ पर रख कर के आई हूँ। और अब मैं करूँगी पूजा। यहाँ पे भगवान जी को अच्छे से नहलाना धुलाना, उनको भोग वोग लगाना और उनका श्रृंगार करना, ये सारी पूजा अभी चल रही है। तो बस अच्छे से भगवान जी को नहलाऊंगी। और यहाँ पे नहलाते नहलाते जैसे ही भगवान जी को भोग लगाने के लिए गई तो यहाँ पे पानी फैल गया था, तो मुझे ये साफ़ करना पड़ा। ऐसा होता है ना कभी-कभी फैल जाता है, पता नहीं कैसे हाथ लग गया और फैल गया। यहाँ पे फूल चढ़ा दिए हैं मैंने अपने आंगन के। तो पूजा हो गई है और अब मैं जाऊंगी बाहर, तुलसी मैया को जल चढ़ाऊंगी और वहाँ पर पूजा करूंगी। यहाँ पे श्री भी नहा धो करके आ गया था तो वो भी आ गया है मंदिर में भगवान जी को प्रणाम करने के लिए। और मैंने कहा चलो आप लोगों को भी दर्शन करवा देते हैं मंदिर के और माता रानी के, भगवान जी के आप भी दर्शन कर लीजिए। आज मुझे इतना जल्दी है ना सुबह सुबह कि मुझे बैठने का बिल्कुल समय नहीं था, तो सीधे मैं किचन में आके चाय गरम करने लगी हूँ अपनी। हाँ, क्योंकि सुबह मैंने चाय रखी थी ना, वो हस्बैंड को दे दी थी, थोड़ी बहुत बची है तो मैंने ली और श्री के मैंने दूध दे दिया है। नाश्ता वाश्ता करके फिर रेडी होने लगी हूँ। यहाँ पे नाश्ता भी एकदम सिंपल सा ब्रेड टोस्ट मैंने लिया था, that's it. और श्री भी देखो कितना एक्साइटमेंट हो रहा है उसको जाने का, बस उसने अपना टॉयज़ वगैरह ले लिए, बैडमिंटन कुछ एक आध दो उसने टॉयज़ भी लिए हैं और वो रेडी हो गया है। बोला मम्मा जल्दी करो अब आप लेट हो रहे हो, क्योंकि बच्चों को लगता है ना कि वो दादू दादी के पास जाए, वेकेशन हो गया है थोड़ा सा, वो भी फ्री हो रखा है ना, तो उसको एंड पता नहीं क्यों मुझे भी इतना ज़्यादा था कि बस जाना है, ससुराल जाना है, बहुत दिनों से नहीं गई थी ना। एक अपना घर अपना घर ही होता है, वहाँ पर आके जो सुकून मिलता है ना वो कहीं भी दुनिया में सुकून नहीं मिलता है। तो बस चलते हैं ससुराल, सर पे ले लिया है मैंने पल्लू एंड बस हो गई है बहुरानी तैयार। तो चलते हैं ससुराल की तरफ। यहाँ पे हस्बैंड बातचीत कर रहे थे किसी से, क्योंकि मुझे रेडी होने में टाइम था।
निकल आए हैं और पाँच एक मिनट हो गए हम लोगों को निकले। बीच में हम लोग रुक गए क्योंकि फ्रूट्स वगैरह लेना है, तो ये फ्रूट्स लेंगे एंड इसके बाद जो है फिर घर की तरफ जाएंगे। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, आधा घंटा पौने घंटे में हम लोग पहुंच जाएंगे, आराम से जाएंगे तब। तो बस चलते हैं ससुराल की ओर। बड़ा एक्साइटमेंट है, बहुत दिन बाद जा रही हूँ। और पल्लू वल्लू भी मैंने डाल दिया क्योंकि ससुराल जाना है तो बिना पल्लू के नहीं बनेगा। सिंदूर मुझे मेरा जो रेड वाला मैंने पैक कर लिया था, मतलब बैग में रख लिया था, तो यही वाला बाहर था तो मैंने ऑरेंज वाला लगा लिया।
बड़ा अच्छा लग रहा था, काफ़ी दिनों बाद ये वाला जो रास्ता है वो देख रही थी। और जैसे ही हम लोग निकले यहाँ पे पता चला काम चल रहा था, थोड़ा देर ठहरना पड़ेगा ऐसा पता चला। तो यहाँ पे हम लोग को 15 से 20 मिनट लग गई थी खड़े खड़े और उसके बाद वापस से हम लोग अपने सफ़र की ओर चल पड़े थे, अपने गांव, अपने ससुराल, अपने घर की ओर तरफ चल पड़े थे। और यहाँ पर आ गया था हाईवे एंड फिर हमारा गांव। तो बहुत अच्छा नज़ारा लग रहा था। और हाईवे पर भी देखो मौसम बड़ा सुहाना सुहाना सा हो रखा था, क्योंकि इतनी दोपहर भी नहीं थी, I think ग्यारह बज रहे होंगे और हम लोग पहुंच गए थे समय से घर पर। थोड़ा सा टाइम बीच में लग गया था, वहाँ पर कुछ काम वाम चल रहा था ना रोड का, इस वजह से, वरना हम लोग और जल्दी से पहुँच जाते। और जैसे ही जैसे गांव आ रहा था ना तो मैं खुद को रेडी कर रही थी भाई कि चलो ससुराल आने वाला है, प्रिया तैयार हो जाओ। और हमारी साइड ना बहुओं को मुंह ढक करके रखा जाता है, तो यहाँ पे बस गांव की जैसी गलियां शुरू हुई मैंने तुरंत मुंह ढक लिया। और अब मिलते हैं ससुराल में।
सच बताऊँ ना, यहाँ पे आके इतना अच्छा सुकून, इतना सुकून फील हो रहा है ना कि मैं क्या ही बताऊँ। ये फ़ोटो फ्रेम मैं बहुत याद करती थी, बहुत याद करती थी। और ये हमारा रूम <laughs> आके मैं बैठ गई हूँ अपने बेड पे और मम्मी को देखा तो मम्मी कर रही थी पूजा, तो जैसे ही मम्मी पूजा करके आ जाती है मैं आपसे उनको भी मिलवाऊंगी, क्योंकि बहुत दिन हो गए आप लोगों ने भी नहीं देखा होगा मम्मी को, तो मिलवाऊंगी मैं। चलो उसके पहले मम्मी पूजा वूजा करती हैं तो काम की तरफ चलते हैं। ससुराल आए हैं, खाना वाना बनाती हूँ सबके लिए। खाने का टाइम तो हो ही गया है, लंच टाइम हो गया है, ग्यारह बज गए हैं सुबह के। सो
लंच बना रही हूँ यहाँ पे, मैं रोटियाँ बना रही हूँ और मैंने पापा जी को गरम-गरम रोटियाँ बना करके खिला दी। बाकी का जो आटा था सारी रोटियाँ मैंने बना ली। मम्मी जी बोल रही थी बना लो, फिर अपन चारों लोग इकट्ठा बैठ के खाएंगे। पापा जी को पहले खिला दिया था। यहाँ पे मम्मी को पता था हम लोग आने वाले हैं तो मम्मी ने पहले ही दाल बना ली थी, फिर मैंने आके चटनी बना ली। तो ये आज का डिनर, सॉरी लंच है। <laughs> ये आज का लंच है। आ, मूंग की दाल, मम्मी के हाथ की बड़ी टेस्टी सी दही एंड ये चटनी सिलबट्टे की बटी हुई एंड गर्मा गर्म रोटियाँ।
ये सारी चीज़ें करने के बाद किचन विचन साफ़ करना, बर्तन वगैरह साफ़ करना मेरा चल रहा था। और दोपहर को यहाँ पे मम्मी एंड श्रेय बैठे थे, दोनों ही लोग अपनी बातें बातें कर रहे थे, गप्पे मार रहे थे। बड़े दिनों बाद मिले हैं ना, तो बस श्रेय को लग रहा था दादी के पास बैठे खूब सारी बातें करें और दादी को परेशान करें। ये दोनों मिलकर कर रहे हैं होली की प्रिपरेशन, मतलब होली की प्लानिंग क्या कैसे करना है दादी के साथ बैठ के। और मेरा चल रहा है किचन साफ़ सफाई का काम। लंच वंच करने के बाद मैंने किचन तो साफ़ कर दिया था, बट मन नहीं माना तो मैंने पूरा ऊपर से लेके नीचे तक पूरी किचन की अच्छे से डीप क्लीनिंग करी। इसके बाद फिर हम लोगों ने बनाई थी दोपहर भर, पूरे दोपहर भर गुजिया। मतलब मैं जैसी ससुराल में मैंने पैर रखा, मैंने बिल्कुल भी आराम नहीं करा, बस मैं काम पर ही लग गई थी तुरंत। तो बहुत ज़्यादा थक गई थी, गुजिया वगैरह बनाना, लंच बनाना और फिर ये किचन की पूरी अच्छे से डीप क्लीनिंग करना, क्योंकि होली आ रही है, आ, कल होली है तो सब लोग आएंगे जाएंगे, तो साफ़ सफाई बहुत ज़रूरी रहती है ना। मम्मी तो देखो अकेली हैं, उन पे जितना बनता है वो करती हैं, बट मैं जब भी आती हूँ ना तो पूरे घर की साफ़ सफाई करके जाती हूँ। तो यहाँ पे बस मैंने किचन की सफाई हो गई है और मम्मी जी ना कुछ सब्ज़ी वगैरह आई थी फार्म से, तो वो दिखा रही थी कि देखो ताज़ी ताज़ी सब्ज़ी आई हैं। तो मैंने कहा ठीक है मम्मी जी, आप <clears throat> basket में निकाल के रख दो, शाम को देखेंगे फिर क्या बनाना है क्या नहीं। तो यहाँ पे देखो सफाई हो गई है। आज हम दोनों सास बहुएँ इतनी ज़्यादा थक गए थे क्योंकि दोपहर भर हो गया था ना लगे लगे गुजिया वगैरह एक ऐसी स्वीट है ना, पूरी दोपहर हो जाती है और होली पे गुजिया तो जान होती है मिठाइयों की, तो वो तो बनानी ही पड़ती है। और ये सारे काम करते करते ना सूट वगैरह पहन लो, काफ़ी कंफर्टेबल फील होता है। तो मैंने अपना एंकल प्लाजो विद सूट पहन लिया था ना, फिर मैंने जमकर काम <laughs> करा था क्योंकि मम्मी जानती हैं ये बिना सूट पहने काम नहीं करेगी। तो हमारे घर में ऐसा रोक टोक है भी नहीं। जो मेरे पुराने व्यूअर्स हैं, जब मैं यहीं पर रहती थी तो उनको पता होगा मैं कैसे रहती थी, क्या मेरा रूटीन होता था, कैसे पूरा दिन क्या क्या करती थी, क्या क्या काम करती थी। सारी चीज़ें मैंने पिछले व्लॉग्स में बताई हैं एंड पिछले व्लॉग्स की लिंक भी मैं आपको इसी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, प्लीज़ आप चेकआउट कीजिए। किचन तो मैंने चमका दिया है एकदम बराबर, बट मैं बहुत ज़्यादा टायर्ड हो चुकी हूँ। तो आज का व्लॉग यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं आपको नए व्लॉग में। होप you आपकी होली बहुत अच्छी गई होगी।